हेलो एवरीवन, आज से जो है हम सीरीज़ स्टार्ट करने जा रहे हैं जिसमें जो है हम सीडीपी के 450 प्लस क्वेश्चंस को डिस्कशन डिस्कस करेंगे। और इनमें जो है सबसे पहले आपको कुछ क्वेश्चन जो है सीटेट के जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हैं उनमें से एग्जैक्ट सेम मिलेंगे। और उसके बाद जो है हम कुछ हरियाणा टेट के क्वेश्चन पेपर से जो है क्वेश्चन सीडीपी के डिस्कस करने वाले हैं। तो ये सीरीज़ को देखना मत भूलिएगा और डेली जो है हमसे जुड़े रहिएगा। डेली जो है आपको इस पे जो है हम टेन क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे आपके साथ। So let's start with our first video. तो सबसे पहले क्वेश्चन देखते हैं हम, child centred pedagogy promotes. Child centre जो छात्र केंद्रित शिक्षा शास्त्र की क्या विशेषता है? तो जो छात्र केंद्रित मतलब जो छात्र को देखते हुए, बच्चे को ध्यान में रखते हुए जो पेडागोजी होती है उसमें क्या होता है, तो ये हमें इसमें बताना है। सबसे पहले तो है ट्रिक जो होती है आपको सोल्व करने की कि आप क्वेश्चंस जो ऑप्शंस दे रखे हैं उनको एलिमिनेट करना सीखिए। तो सबसे पहला जो ऑप्शन है रोट मेमोराइजेशन है। रोट मेमोराइजेशन मीन्स रट्टा मारना, तो ये हमारा कैंसिल हो जाएगा। सेकंड फिर है labelization and categorization of students based on ability. तो ये जो है सबसे गलत होता है, बच्चे के दिमाग में जो है हीन भावना आएगी कि उनको लेबल कर देना ये ज़्यादा इंटेलिजेंट है, ये कम इंटेलिजेंट है, ये मीडियम है, ये एवरेज है, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। अब हम नेक्स्ट थर्ड ऑप्शन पे जाते हैं, exclusive reliance on text book. अब अगर टेक्स्ट बुक्स पे ही रिलायंस होना है, उन्हीं पे निर्भर होना है, तो टीचर की क्या आवश्यकता है, तो ये तीसरा ऑप्शन भी कैंसिल हो जाता है। इसलिए जो हमारा आंसर होगा वो होगा fourth, giving primacy to children's experience. बच्चे के जो अनुभव है उनको जो है क्या देना है, आ, उनको सुप्रीमेसी देनी है। नेक्स्ट हम चलते हैं सेकंड क्वेश्चन पे, इमोशंस एंड कॉग्निशन आर. जो हमारे इमोशन होती है और कॉग्निशन, जो हमारे थिंकिंग जो होती है हमारी और जो हमारे इमोशंस होते हैं वो कैसे रिलेटेड होते हैं एक दूसरे से। सबसे पहले हम लास्ट से देखते हैं, इंडिपेंडेंट ऑफ, स्वतंत्र होते हैं। ऐसा नहीं है आपने जैसा हम सोचते हैं अपने दिमाग में हमारे इमोशंस भी वैसे ही आने शुरू हो जाते हैं। जैसा हम सुनते हैं देखते हैं हमारे इमोशंस वैसे ही शुरू हो जाते हैं। फिर थर्ड ऑप्शन देखते हैं हम, completely separate from. Completely separate कैसे है, बिल्कुल अलग नहीं है, ये तो बिल्कुल जुड़े हुए हैं एक दूसरे से। नॉट रिलेटेड टू, तो ये भी नहीं आएगा। तो हमारा फर्स्ट ऑप्शन जो है करेक्ट हो जाएगा, इंटरवोवन विद ईच अदर, एक दूसरे से सन्निहित हैं ये। नेक्स्ट हम थर्ड ऑप्शन देख थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। In the constructivist framework learning is primarily. जो कंस्ट्रक्टिविस्ट हमारी फर्स्ट वीडियो में आपको बताया गया, कंस्ट्रक्टिविस्ट क्या होता है, जो अपने ज्ञान का निर्माण खुद करे, एक्टिविटीज़ से करे, हैंड ऑन एक्टिविटीज़ से करे, दूसरों को देख के सीखे, उसको क्या बोलते हैं, कंस्ट्रक्टिविस्ट। तो उसमें जो लर्निंग होती है वो कैसे होती है, तो हम ऑप्शन लास्ट से चलते हैं। सेंटर्ड अराउंड रेनफोर्समेंट रेनफोर्समेंट मतलब ये तो ये हुआ रेनफोर्समेंट का मतलब होता है बच्चे को कुछ देना और फिर उसको बोलना है कि आप अगर ये, आप ये काम करते हो तो आपको ये चीज़ मिलेगी। तो ये तो हमें नहीं करना चाहिए क्योंकि उसको उस चीज़ की हैबिट पड़ जाएगी। फिर थर्ड ऑप्शन है बेस्ड ऑन रोट मेमोराइजेशन। अब रट्टा मरवा के भी हम कोई चीज़ याद नहीं करवा सकते, उनको जो है उनका, उनके एक्सपीरियंस हमें देखने पड़ते हैं बच्चे के उस चीज़ से रिलेटेड, उनको अपने एक्सपीरियंस देने पड़ते हैं और उनको जो है उससे पूरा जो है अच्छे से मीनिंग समझाना पड़ता है। तो हमारे थर्ड ऑप्शन भी इनकरेक्ट हो गया। अब सेकंड ऑप्शन देखते हैं, focus on the process of meaning making. हाँ ये ऑप्शन ठीक है, आप इस टिक पे ना जाएं। सेकंड जो ऑप्शन है ये इसका बिल्कुल ठीक है कि जो मीन बच्चे का फोकस होना चाहिए कंस्ट्रक्टिविस्ट के दौरान कि जो हम कंसेप्ट करा रहे हैं उसका मीनिंग पता होना चाहिए, उसे क्या पता होना चाहिए, मीनिंग पता होना चाहिए। तो इसका सेकंड ऑप्शन जो है वो करेक्ट है। नेक्स्ट हम चलते हैं फोर्थ क्वेश्चन पे। Naive theories that children construct about various phenomena. अनेक घटनाओं के बारे में बच्चों के द्वारा बनाए गए सहजानुभूत सिद्धांतों के संदर्भ में एक शिक्षिका को क्या करना चाहिए। तो हमने फर्स्ट सेकंड वीडियो में ही देखा था कि जो बच, मैं पूरी वीडियो में मैंने उसके बारे में एक्सप्लेन भी किया था कि जो बच्चे कंसेप्ट्स बना लेते हैं दूसरे, उनको हम अल्टरनेट कंसेप्ट बोलते हैं। तो उस टाइम पे जो है क्या करना चाहिए एक टीचर को, ये इस क्वेश्चन में पूछा गया है। Should be replaced by correct one through repetitive memorization. तो जहाँ पे ये मेमोराइजेशन वर्ड आ जाए ना, मतलब रट्टा तंत्र जो आ जाए, उसको तो जो आपको कैंसिल ही कर देना है। थर्ड ऑप्शन देखते हैं, should be ignored by teacher, नहीं इग्नोर नहीं करना, हीन भावना आएगी। Should be punished by teacher, तो ऐसे जो नेगेटिव ऑप्शन है वो तो आपको लगाने ही नहीं है। तो सेकंड ऑप्शन बचता है should be challenged by presenting counter evidence and examples. तो जो बच्चे की वो जो थ्योरीज बनी हुई है, उनकी खुद की थ्योरीज जो बनी हुई है, उनको जो है हम कैसे बता समझा सकते हैं, उनको जो हमें एविडेंस देने चाहिए, एग्जाम्पल्स उनके सामने प्रेजेंट करने चाहिए, जिससे जो है अपने उसको अल्टरनेट कंसेप्ट्स को करेक्ट कंसेप्ट्स में चेंज कर सकें। नेक्स्ट फिफ्थ क्वेश्चन देखते हैं हम। Repeatedly asking children to engage in learning activities either to avoid punishment or to gain a reward. बच्चों के अधिगम गतिविधियों में भागीदारी करने के लिए लगातार पुरस्कार देना व दंड का प्रयोग करने से क्या प्रभाव पड़ता है। मतलब अगर कोई बच्चा आ, उसको जो है आप वो फर्स्ट आ रहा है, फर्स्ट क्लास में, सेकंड में, थर्ड में, आप हर बार उसको कुछ ना कुछ दिला रहे हैं, या फिर वो फेल हो रहा है तो आप उसको दंड दे रहे हैं, तो उससे क्या अफेक्ट पड़ेगा बच्चे पे। तो ये जो है क्या कर देगा, डिक्रीज़ कर देगा बच्चे की जो नेचुरल इंटरेस्ट है और क्यूरियोसिटी है लर्निंग में, उसको डिक्रीज़ कर देगा। उसको सिर्फ जो है इंटरेस्ट किस में रहेगा कि मेरे को जो है ये काम मैं करूँगा तो मेरे को ये चीज़ मिलने वाली है, तो वो सिर्फ उसी वजह से पढ़ेगा। तो इसलिए जो सेकंड ऑप्शन है कि जो ये जो चीज़ होती है अवार्ड और पनिशमेंट और देना, रिवॉर्ड और पनिशमेंट देना, उससे जो है बच्चे का नेचुरल इंटरेस्ट कम हो जाता है, उसकी जो जिज्ञासा होती है वो कम हो जाती है। तो सेकंड ऑप्शन इसका करेक्ट है।
नेक्स्ट सिक्स्थ क्वेश्चन में हम चलते हैं। Which of the following statement about learning is correct from a construct constructivist perspective. इनमें से कौन सी स्टेटमेंट जो है बिल्कुल सही है कंस्ट्रक्टिविज्म कंसेप्ट के अकॉर्डिंग? तो सबसे पहले देखते हैं हम last one, learning is the process of rote memorization, नहीं भाई रट्टा मारना तो बिल्कुल नहीं है। थर्ड ऑप्शन देखते हैं, learning is the process of reproduction and recall, बिल्कुल भी नहीं है कि आपने उसको जो है याद किया और ऐसा कैसा जो है प्रेजेंट कर दिया। फर्स्ट ऑप्शन देखते हैं, learning is conditioning by behaviour by repetitive association. अब रिपीटिटिव मतलब बोल बोल के उसको बार बार में आप याद कर रहे हो, वो तो लर्निंग नहीं है, वो तो रट्टा मारना हो गया। और सेकंड है learning is a process of construction of knowledge by active engagement. तो ये ऑप्शन जो है बिल्कुल सही है कि लर्निंग जो है एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें ज्ञान का निर्माण किया जाता है एक्टिव होके, बच्चे जो हैं एक्टिव होके ज्ञान का निर्माण करते हैं। सेवन्थ क्वेश्चन पे हम चलते हैं, presenting students with clear examples and non examples. मतलब स्टूडेंट को जो है एग्जाम्पल और गैर एग्जाम्पल देना, बिल्कुल क्लियर कर देना कंसेप्ट के बारे में वो क्या है। तो cause gaps in their understanding of concept नहीं, अंडरस्टैंडिंग अच्छी करता है वो तो। आप अगर अरे अगर आप एक चीज़ के बारे में एग्जाम्पल भी देते हो, नॉन एग्जाम्पल भी देते हो तो अच्छी अंडरस्टैंडिंग बनाता है, तो ये बिल्कुल गलत है। Second option, focus on the procedural knowledge rather than conceptual understanding, ये भी गलत है कि उसकी सिर्फ जो है प्रोसीजर नॉलेज बढ़ती है बच्चे की, कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग नहीं बढ़ती है। थर्ड ऑप्शन देखते हैं, is an effective way to increase the conceptual change. तो ये बिल्कुल ठीक है कि अगर आप किसी कंसेप्ट के बारे में उसको एग्जाम्पल्स दे रहे हो और नॉन एग्जाम्पल्स दे रहे हो, वो जो है एक इफेक्टिव वे है कि उनके जो कंसेप्ट हैं वो जो अल्टरनेट कंसेप्ट है वो करेक्ट कंसेप्ट में चेंज हो जाए। नेक्स्ट हम देखते हैं eighth question, a primary school teacher can encourage children to become to become effective problem solver. एक जो प्राइमरी स्कूल टीचर है वो बच्चे को कैसे प्रोत्साहित कर सकता है कि वो एक अच्छा प्रॉब्लम सॉल्वर बन जाए। Dismissing and penalising incorrect answer, मतलब कि गलत उत्तरों को अस्वीकार करके और दंड करके उसको जो है बताना, तो ये तो गल, बिल्कुल गलत है। नेगेटिव ऑप्शन तो चूज़ ही नहीं करने हैं। सेकंड ऑप्शन देखते हैं, encouraging children to make intuitive intuitive guesses and then brainstorming on the same. तो ये बिल्कुल ठीक है कि बच्चे को जो है चांस देना चाहिए कि वो अपने गैस लगा सकते हैं और उस पर जो है डिफरेंट तरीके से सोच सके। ब्रेनस्टॉर्मिंग का क्या मतलब होता है, एक ही कंसेप्ट में जो है अपने डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज़ देना, उसको ब्रेनस्टॉर्मिंग बोलते हैं। नेक्स्ट हम थर्ड क्वेश्चन पे, नाइन्थ क्वेश्चन पे चलते हैं।
नाइन्थ क्वेश्चन जो है हमारा है which of the following practices promote meaningful learning इनमें से कौन सी मीनिंगफुल लर्निंग प्रमोट करती है? अधिगम को कौन सा बढ़ावा देती है? तो सबसे पहले है शारीरिक दंड, बिल्कुल नहीं, दंड तो देना ही नहीं चाहिए। कोऑपरेटिव लर्निंग एनवायरनमेंट, सहयोगात्मक अधिगम पर्यावरण, मतलब कोऑपरेट करके जो लर्निंग एनवायरनमेंट होता है, एक दूसरे की हेल्प करते हैं बच्चे, जिसमें टीचर बच्चे की हेल्प करता है और जो क्लासमेट्स होते हैं वो एक दूसरे की हेल्प करते हैं। तो हाँ, ये सेकंड ऑप्शन ठीक है। थर्ड ऑप्शन देखते हैं, कंटिन्यूस एंड कॉम्प्रिहेंसिव एवोल्यूशन, ये भी ठीक है, बच्चे का जो है कंटिन्यूस और कॉम्प्रिहेंसिव एवोल्यूशन होता रहना चाहिए। फोर्थ ऑप्शन देखते हैं हम, कांस्टेंट कंपेरेटिव एवोल्यूशन। तो ये सबसे जो है खतरनाक ऑप्शंस होते हैं, जिसमें कंपेरेटिव आ गया, मेमोराइजेशन आ गया, तो ये तो हमें लगाना ही नहीं होता है। तो कंपेरिजन तो बच्चे का करना ही नहीं है किसी से भी। तो हमारा ऑप्शन कौन से हुए, सेकंड और थर्ड जो ऑप्शन है तो करेक्ट हो जाएंगे। आंसर क्या हुआ, फोर्थ ऑप्शन। अब हम आते हैं how can teachers facilitate understanding of complex concept in children, कि जो एक टीचर है वो जो कॉम्प्लेक्स कंसेप्ट होते हैं उसको जो है बच्चों को उसमें अंडरस्टैंडिंग कैसे करा सकता है। मैकेनिकल ड्रिल से, मतलब मैकेनिकल ड्रिल का मतलब है बार बार जो आप उसकी प्रैक्टिस कराए जा रहे हो कराए जा रहे हो, तो उसका फ़ायदा क्या है? अगर प्रैक्टिस करा रहे हो कंसेप्ट ही क्लियर नहीं है तो प्रैक्टिस से क्या फ़ायदा। सेकंड हम देखते हैं by providing opportunities for exploration and discussion. हाँ, ये बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है कि आपको जो है बच्चे को अपॉर्चुनिटीज़ देनी चाहिए जिसमें जो है वो उस कंसेप्ट के बारे में डिस्कस कर सके, खुल के बात कर सके, उनको जो है उस कंसेप्ट को जो है एक्सप्लोर कर सके। बाय डिलीवरिंग अ लेक्चर, ये बिल्कुल गलत है कि आपने भाषण दे दिया और बच्चे को समझ में आ जाएगा, ऐसा नहीं होता है। फोर्थ ऑप्शन है बाय ऑर्गेनाइजिंग कम्पिटिटिव इवेंट्स, ये भी गलत है। कम्पिटिटिव इवेंट्स तब कंडक्ट किए जाते हैं तब एक बच्चे का कंसेप्ट की अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो। तो सेकंड ऑप्शन जो है बिल्कुल करेक्ट है, by providing opportunities for exploration and discussion. So next video में जो हम नेक्स्ट टेन क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। I think ये 2019 का, um, पेपर वन की क्वेश्चन है और नेक्स्ट वीडियो में जो हम नेक्स्ट टेन।